हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको Kalanchoe का प्लांट दिखाऊंगी और एक प्लांट से हम किस ढंग से ढेरों प्लांट बना सकते हैं और बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं, ये मैं वीडियो में पूरा दिखाऊंगी दोस्तों। और इस प्लांट को किस ढंग की मिट्टी पसंद है इसकी भी मैं आपको जानकारी दूंगी। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखिएगा और अच्छा लगे दोस्तों तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिएगा ताकि मैं आप लोगों के लिए और अच्छे अच्छे वीडियो ला सकूं। दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं shanti joshi अपने ही garden channel gardening with shanti joshi में आपका स्वागत करती हूं। दोस्तों देखिए दोस्तों, मैं आपको ये जो प्लांट दिखा रही हूँ और देखिए जो ये मैं पॉट दिखा रही हूँ दोस्तों, ये पॉट मैंने घर पर ही घर में वेस्ट पड़े प्लास्टिक के डिब्बों से बनाए हैं और ये महात्मा बुद्ध की मूर्ति भी मैंने प्लास्टिक बोतल से बनाई हुई है दोस्तों। देखिएगा ये जो हैं सारे डिब्बे घर पर पड़ी प्लास्टिक के तेल के डिब्बों से बनाए हुए हैं और ये मेरे पॉट देखिए कितने खूबसूरत पॉट बनकर तैयार हो गए। महात्मा बुद्ध की मूर्ति भी दोस्तों मैंने ये प्लास्टिक बोतल से बनाई है, छोटी सी बोतल से बनाई है। देखिएगा दोस्तों। दोस्तों जहाँ तक हम ये Kalanchoe की बात करें, Kalanchoe का प्लांट दोस्तों ये सैकुलेंट फैमिली से बिलोंग करता है और सैकुलेंट की वैरायटी होने के कारण दोस्तों इसको पानी की ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, इसे पानी कम चाहिए। अगर हम इसमें ओवर वाटरिंग कर देंगे तो ये इसमें जड़ें जो हैं इसकी गल जाएंगी और इसमें पौधा मर जाएगा, धीरे धीरे गल जाएगा। तो ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है और ड्रेनेज होल का विशेष ध्यान रखना है। कोई भी पॉट में आप लगा रहे हैं इसको ज़्यादा बड़े पॉट की आवश्यकता नहीं होती है। ये छोटा प्लांट है तो उसको छोटे पॉट की आवश्यकता होती है। तो आप जब भी पॉट, कोई भी पॉट लें तो उसमें ड्रेनेज होल का विशेष ध्यान रखें दोस्तों। जैसे पानी इसमें डालें तो आप पानी इसमें निकल जाए, बाहर निकल जाए, ओवर पानी निकल जाए, पानी गमले में न टिके। और जहाँ तक दोस्तों सनलाइट की बात इसे करें, देखिए दोस्तों कितना खूबसूरत प्लांट है। और देखिए छोटे से डिब्बे में मैंने लगा रखा है। और ये देखिए दोस्तों प्लास्टिक के डिब्बे हैं, वेस्ट मटेरियल से ही मैंने बनाए हैं, वेस्ट चीज़ों का उपयोग भी हो गया और बहुत सारे हमारे पॉट भी तैयार हो गए दोस्तों। देखिए दोस्तों, दोस्तों जहाँ तक सनलाइट की बात करें तो सनलाइट भी इसको ज़्यादा नहीं चाहिए और इनडायरेक्ट सनलाइट में आप इसको रखिए। ये indoorplant है और ये डार्क अंधेरे में भी, डार्क रोशनी में भी ये हो जाता है। तो इसमें अंधेरे में भी ये डेवलप हो जाता है तो इसको ज़्यादा इसको धूप की आवश्यकता नहीं है। और जहाँ तक मिट्टी की बात दोस्तों हम करें तो मिट्टी इसको वेल ड्रेन चाहिए, इसको हल्की भुरभुरी मिट्टी चाहिए जिससे इसकी रूट आसानी से डेवलप हो सके। तो इसमें दोस्तों, इसमें पचास परसेंट मिट्टी, तीस परसेंट कंपोस्ट, लीफ कंपोस्ट हो तो वर्मी कंपोस्ट हो तो बहुत अच्छा है, नहीं तो सड़ी हुई गोबर की खाद। और इसमें इसको हल्का करने के लिए दोस्तों धान की भूसी, धान की बीस परसेंट आप धान की भूसी का इस्तेमाल करिए। और फंगिसाइड के रूप में इसमें दोस्तों नीम की खली, नीम की खली इसमें डालिए। छोटे गमले में एक मुट्ठी काफ़ी है दोस्तों, तो आप इसमें नीम की खली फंगिसाइड के रूप में डालिएगा दोस्तों। और इसमें कोई भी ऐसे ज़्यादा कंपोस्ट की आवश्यकता नहीं होती है, ज़्यादा इसमें कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र ऐसे डालने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये आसानी से ही ग्रो हो जाता है। और इसका थोड़ा सा बस पानी इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, अगर ज़्यादा पानी इसमें डलेगा तो ये प्लांट गल जाता है और धीरे धीरे ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों ये जो प्लांट है ये सर्दियों का प्लांट है और सर्दियों में ही इसमें flowering आती है और नवंबर से लेकर अप्रैल तक इसमें flowering आती है। गर्मियों के मौसम में दोस्तों इसमें फ्लावर नहीं आते हैं और बरसात के मौसम में भी इसको थोड़ा सा बचाना पड़ता है, क्योंकि ज़्यादा बारिश में अगर हम अपने प्लांट को रख देंगे तो ये गल जाएगा। तो इस बात का विशेष ध्यान रखिए कि ये इसे आप बरसात में बाहर ना रखें, इसको आप बरसात से ज़्यादा ओवर वाटरिंग से बचा के रखना है और तेज़ गर्मी से भी इसको बचा के रखना है। अगर आप थोड़ा सा इसकी केयर करेंगे तो ये प्लांट आपके वहाँ हमेशा बना रहेगा और एक प्लांट से भी आप काफ़ी इसके प्लांट बना सकते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है, बहुत खूबसूरत प्लांट है दोस्तों। और छोटा सा प्लांट है और छोट इसको ज़्यादा बड़े Pot की आवश्यकता नहीं है, छोटे से Pot में ये हो जाता है। और इसे कटिंग से है, इसकी पत्तियों से आप इसको कई प्लांट इसके बना सकते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है, देखिए कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है दोस्तों। इसकी दोनों ही वैरायटी बहुत अच्छी है और ये बहुत अच्छे, ये काफ़ी समय तक टिका रहता है और बहुत अच्छा दिखाई देता है दोस्तों, बहुत खूबसूरत दिखाई देता है। देखिए गुच्छों में फूल आते हैं तो बहुत अच्छा लगता है दोस्तों। देखिए दोस्तों, देखिए, अगर आप एक प्लांट आपके पास है तो आप इसके कई प्लांट बना सकते हैं। देखिए तो दोस्तों, देखिए मैंने महात्मा बुद्ध की ये जो मूर्ति बनाई है, ये छोटी सी एक प्लास्टिक शीशी से बनाई हुई है, बोतल से बनाई है, छोटी सी प्लास्टिक बोतल से। अगर दोस्तों आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ बताइएगा कमेंट करके कि आपको कैसे लगा। देखिए दोस्तों कितनी flowering हो रही है, देखिए एकदम गुच्छा में फूल आए हुए हैं। देखिए दोस्तों कितनी flowering हो रही है। इसमें मॉइस्चर बना रहना चाहिए। इस प्लांट में दोस्तों कोकोपीट का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि कोकोपीट में मॉइस्चर ज़्यादा बना रहता है और उसमें फंगस लगने का भी डर रहता है। इस प्लांट में फंगस लगने का डर रहता है, तो कोकोपीट का इस्तेमाल इसमें ना करें और उसकी जगह आप धान की भूसी इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आपको इसमें कीटनाशक का डालने की आवश्यकता पड़े तो वैसे तो इसमें कोई कीटनाशक नहीं डालने की ज़रूरत है, परंतु इसमें जब आपको डाल, डालने की आवश्यकता पड़े तो आप नीम ऑयल का स्प्रे करिएगा, नीम ऑयल का। और नहीं तो जो आप वो नीम की खली डाल रहे हैं उतना ही इसमें काफ़ी है दोस्तों, उतना ही काफ़ी है इसमें। ऐसे कोई फंगस की इसमें शिकायत नहीं होती है। और देखिए जो ये हमारा Kalanchoe का प्लांट है, इसमें हम पत्तियाँ जो नीचे से काफ़ी घना सा हो गया है और पत्तियाँ नीचे मिट्टी में टच हो रही हैं, तो हम उन पत्तियों को अलग कर देंगे दोस्तों। और इसी पत्तियों से हम काफ़ी प्लांट बना लेंगे। हम नीचे जो फालतू पत्तियाँ हैं उनको कट कर देंगे, जिससे कि प्लांट को पूरा न्यूट्रिशन भी मिल जाए और हमारे प्लांट भी बन जाए और प्लांट भी खूबसूरत दिखाई दे और थोड़ा हल्का हो जाए। देखिए जो फालतू पत्तियाँ थी उनको मैंने हटा दिया है और प्लांट भी हल्का हो गया और बहुत खूबसूरत दिखाई दे रहा है और इसमें से नई ग्रोथ बनेगी। देखिए अब मैंने रेता ले लिया है, रेत सैंड ले ली है दोस्तों, और थोड़ी सी इसमें मिट्टी मिला ली है। और देखिए ये पत्तियों को पकड़कर इस ढंग से आप इसमें लगाइए और ज़्यादा गहरा Pot नहीं लेना है, ये तीन इंची Pot है दोस्तों, छोटा हल्का Pot लेना है और ज़्यादा गहरे Pot में आप प्लांट ना बनाएं। और ये देखिए रेत में दोस्तों, इसमें सैंड में हम पानी डालेंगे तो पानी रुकेगा नहीं, पानी बाहर निकल जाएगा और जिससे कि हमारा प्लांट सड़ेंगे नहीं। ये देखिए, देखिए दोस्तों पत्तियों को इस ढंग से आप प्लांट बना सकते हैं। देख, इस ढंग से सारी पत्तियाँ हैं और इतने इन प्लांट को बनने में दोस्तों रूट इसकी डेवलप होने में करीब 25 से 30 दिन लग जाते हैं। और इसे आप छाया में रख दीजिए और हल्का पानी का छिड़काव इसमें कर दीजिए। पानी स्टोर नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये पत्तियाँ सब सड़ जाएँगी। तो देखिए दोस्तों, इस ढंग से आप ढेरों प्लांट Kalanchoe के बना सकते हैं। देखिए दोस्तों, और पॉट की गहराई ज़्यादा ना लीजिए। देखिए तीन इंची का पॉट है और इसमें मैंने देखिए ये मैंने कटिंग से ही ग्रो किया थी। मैंने काफ़ी प्लांट कटिंग से बना लिए हैं दोस्तों। और इसकी कटिंग भी करें, जो एक्स्ट्रा आपकी कटिंग ले लीजिए। प्लांट में ज़्यादा आपका उसी प्लांट हो गया तो आप एक कट करके उसको भी लगा सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो है ये मेरे हाइब्रिड वैरायटी के हैं प्लांट हैं। इस ढंग से आप दोस्तों कटिंग से और इनकी पत्तियों से काफ़ी प्लांट इसके बना सकते हैं। बस आपको थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि इसको बारिश में और बाहर ना रखें और जिससे ये गल जाएगा। और इसको थोड़ा सा बरसात में और गर्मियों में इसको थोड़ा सा बचा के रखना है। और अगर आपने गर्मियों से इसको बचा लिया है और बरसात से बचा लिया है तो आप तो आपके पास ढेरों प्लांट हो जाएँगे। Thank you दोस्तों।